मेरा ऐसा मानना है कि जब भी हम लोग देश के पत्रकारों के बारे में बात करते हैं और बड़े-बड़े पत्रकारों को अगर हम लोग भूल जाएं तो ये संभव भी नहीं हो सकता है। अंजना ओम कश्यप के बारे में बात कर रहा हूँ और आज हम लोग अंजना ओम कश्यप के बारे में विस्तार से बात करेंगे। आखिर इनकी यात्रा कहाँ से शुरू होती है पत्रकारिता में और किन-किन टीवी चैनल्स में, न्यूज़ चैनल्स में इन्होंने काम किया हुआ है, अभी वर्तमान में किस चैनल में है, इन्हें कौन-कौन से पुरस्कार मिले हुए हैं, उस सब पर हम लोग बात करेंगे। और इनसे जुड़े हुए कुछ विवाद भी हैं, उन विवादों पर भी हम लोग चर्चा करेंगे। लेकिन एक बात और आपको बता दूं, देखिए जब भी लोकतंत्र की बात होती है और आप सभी जानते हैं कि मीडिया को लोक लोकतंत्र का चौथा स्तंभ कहा जाता है, लेकिन देश की मीडिया का क्या हाल है मुझे लगता है कि आपको बताने की ज़रूरत भी नहीं है। आप देखिए कि मुझे लगता है कि व्यक्ति न्यूज़ चैनल्स देखकर ही कंफ्यूज हो जाता है, उसकी समझदारी ख़त्म हो जाती है। कुछ टीवी चैनल्स आपको ऐसे देखने को मिल जाएंगे जो सरकार की हमेशा बुराई बुराई करते रहते हैं। कुछ चैनल्स हमेशा आपको ऐसे मिल जाएंगे जो हमेशा सरकार की अच्छाई अच्छाई बताते रहते हैं, सरकार में कोई कमी नहीं है, नेताओं में अभी जो भी सत्ता में है उनमें कोई कमी नहीं है। तो ऐसा चलता रहता है। और मुझे लगता है कि आपके पास स्मार्ट गिरी है तो यही आपको उसका यूज करना है, उसका उपयोग करना है। आप लोग देखेंगे कि जो फायदे बता रहा है सरकार के और जो नुकसान बता रहा है उनमें से आप लोग बीच का रास्ता चुनिए और मुझे लगता है कि आप लोग बेहतर इस बेहतर निष्कर्ष पर पहुंच पाएंगे। मुझे लगता है कि आप लोगों में से अगर कुछ लोग यूपीएससी यानी कि सिविल सर्विस की तैयारी करते होंगे, स्टेट पीसीएस की तैयारी करते होंगे, तो आपने देखा होगा कि आप लोगों के लिए कोई क्वेश्चंस लिखने के लिए आता है मुख्य परीक्षा में, तो आपके उसके पॉजिटिव पॉइंट लिखते हैं, उसके नेगेटिव पॉइंट लिखते हैं और आप लोग अपनी तरफ से एक निष्कर्ष लिखते हैं। तो वही हाल आप आजकल की पत्रकारिता को आप लोग ध्यान में रखते हुए उसका निष्कर्ष निकाल सकते हैं। खैर, आपके सामने स्क्रीन पर कुछ पिक्चर्स भी दिखाई दे रही होंगी और ये सभी आपकी ओम अंजना कश्यप की हैं। अगर हम लोग ओम अंजना अंजना ओम कश्यप के बारे में बात करें तो इनका पूरा नाम क्या है? अंजना ओम कश्यप इनका पूरा नाम है। इनका जन्म होता है 12 जून 1975 में। ये 1975 वही साल है जब हमारे देश में राष्ट्रीय आपातकाल लगाया गया था। उस समय आप सभी जानते हैं कि हमारे देश में कौन प्रधानमंत्री था? इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री थी। इनका जन्म स्थान है रांची, झारखंड, और इनके पति का नाम है मंगेश कश्यप और इनका एक बेटा है और एक बेटी है।
और अगर हम लोग इनकी शिक्षा की बात करें ओम कश्यप, अंजना ओम कश्यप के, तो लॉरेटो कॉन्वेंट स्कूल रांची से ये अपनी शिक्षा लेती हैं शुरुआती। फिर आप देखेंगे आगे की शिक्षा के लिए दौलत राम कॉलेज जामिया मिलिया इस, मिलिया इस्लामिया दिल्ली विश्वविद्यालय से आगे की शिक्षा पूरी करती हैं। और पत्रकारिता में इन्होंने डिप्लोमा किया हुआ है, वनस्पति विज्ञान में इन्होंने डिग्री ऑनर्स की हुई है। तो ये तो हो गई इनकी शिक्षा की बात। और व्यवसाय की बात करें, इनके काम की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि भारतीय टेलीविजन पत्रकार हैं और समाचार प्रस्तोता यानी कि न्यूज एंकर हैं और एक अच्छी खासी न्यूज एंकर हैं। कई लोग आप में से इन्हें पसंद भी करते होंगे, कई लोग इन्हें नापसंद भी करते होंगे। पत्रकारिता में अगर हम लोग इनके करियर की बात करें तो आप देखेंगे कि अंजना ओम कश्यप ने पत्रकारिता की शुरुआत साल 2003 में दूरदर्शन के न्यूज शो आंखों देखी से की थी और इसके बाद अंजना ओम कश्यप ने न्यूज चैनल जी न्यूज में काम करने लगी। साल 2007 में अंजना ओम कश्यप ने जी न्यूज छोड़कर न्यूज चैनल न्यूज 24 में चली जाती हैं और न्यूज 24 पर अंजना ओम कश्यप का डिबेट शो काफ़ी लोकप्रिय हुआ और इसके बाद अंजना ओम कश्यप ने स्टार न्यूज में किया और फिर aaj tak के साथ जुड़ गई हैं। और aaj tak से जुड़ने के बाद अंजना ओम कश्यप के न्यूज़ शो राज तिलक, हल्ला बोल, खास रिपोर्ट को काफ़ी लोग पसंद करते हैं। और अभी आप देखते हैं कि aaj tak जो न्यूज़ चैनल है इसी से जुड़ी हुई है वर्तमान में। आप देखेंगे कि अंजना ओम कश्यप ने कुछ फिल्मों में भी आप देखेंगे, बॉलीवुड फिल्म सुल्तान हो या फिर टाइगर जिंदा हो, इसमें एक पत्रकार के पत्रकार के रूप में इन्होंने अभिनय किया हुआ है और इन्हें सम्मान भी मिले हुए हैं, कुछ पुरस्कार भी मिले हुए हैं। Best reporter of the of the year इन्हें पुरस्कार मिला है। आईटीए द्वारा सर्वश्रेष्ठ एंकर 2014 चुना गया था। ENBA awards 2015 द्वारा सर्वश्रेष्ठ एंकर का अवार्ड भी इन्हें मिल चुका है। IMWA awards 2015 द्वारा सर्वश्रेष्ठ एंकर अवार्ड से भी सम्मानित किया जा की जा चुकी हैं। इंडिया टुडे चेयरमैन का एक्सीलेंस अवार्ड भी इन्हें दिया जा चुका है। PhD chamber of commerce and industry द्वारा पत्रकारिता में उत्कृष्टता के लिए भी इन्हें सम्मानित किया जा चुका है। अब जैसा कि आप सभी को बताया था कि विवाद भी इनसे जुड़े रहते हैं, तो शादी के बाद अंजना काफ़ी विवाद में रही। कहा जाता है कि शादी के बाद पति मंगेश कश्यप को दक्षिण दिल्ली नगर निगम का मुख्य ऑफिसर बनाया गया था। ये पद उन्हें सीनियरिटी के आधार पर नहीं दिया गया था, बल्कि अंजना के पति होने के कारण इन्हें मिला था ये पद, इनके पति को। इस समय भी ये काफ़ी चर्चा में आई थी।
और आप जानते हैं कि इन्हें बीजेपी का समर्थक भी कहा जाता है, कई लोग इन्हें बीजेपी का समर्थक कहते हैं। द कारवा निकेता सक्सेना द्वारा एक लंबा चौड़ा रिपोर्ट अंजना की पत्रकारिता के लिए बहुत महत्वपूर्ण रहा, जिसमें राष्ट्रवादी विचारधारा के आक्रामक प्रसार और विभिन्न स्थितियों के बीच भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में पक्ष पक्षपात पूर्ण रिपोर्टिंग पर ध्यान नहीं दिया गया और स्क्रॉल डॉट इन ने उसे बीजेपी के अनुकूल समाचार एंकर होने का उल्लेख किया हुआ है। तो ये भी विवाद, इसलिए भी विवाद में बनी रहती हैं। मुजफ्फरपुर अस्पताल की घटना, ये 2019 बिहार इंसेफ्लाइटिस के प्रकोप के बारे में रिपोर्ट करते समय अंजना ने श्री कृष्ण मेडिकल कॉलेज और अस्पताल में नवजात आईसीयू में प्रवेश किया, ऑन ड्यूटी बाल रोग विशेषज्ञ से संपर्क करना शुरू कर दिया और उनके अनुचित व्यवहार के लिए उनकी काफ़ी आलोचना भी की गई थी। और इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने बाद में प्रचार पाने के प्रयास में बच्चों के जीवन को खतरे में डालने के लिए उनके विरुद्ध शिकायत दर्ज भी कराई थी। उस समय भी इनकी काफ़ी आलोचना भी की गई थी। स्नेहा दुबे के साथ भी ये काफ़ी सुर्खियों में आई। आप सभी जानते हैं कि ये 2021 की घटना है। अंजना ओम कश्यप प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अमेरिकी यात्रा को कवर करने पहुंची थी, तब वह काफ़ी सुर्खियों में आई थी। उस समय उन्होंने संयुक्त राष्ट्र महासभा भारत की प्रथम सचिव स्नेहा दुबे के केबिन में बिना अनुमति के प्रवेश लेकर लाइव इंटरव्यू करना चाहा था और इस पर स्नेहा दुबे ने कहा, जो हमें कहना था हमने कह दिया। इतना कहने के बाद अंजना ओम कश्यप को बाहर की तरफ जाने का इशारा किया था और इस बात को लेकर लोगों ने अंजना को काफ़ी ट्रोल भी किया था। और इसमें इसके कारण भी आपने देखा होगा काफ़ी ट्विटर या आप देखिए कि कई जगह आप लोगों को ट्रोल इन्हें किया गया था, वीडियो वायरल भी हुए थे उस समय। तो यही कहानी है अंजना ओम कश्यप की। और आप में से कोई लोग चाहते भी थे कि ओम अंजना कश्यप या अंजना ओम कश्यप के बारे में भी हमें बात करनी चाहिए। और देखिए अगर और किसी पत्रकारिता के बारे में, पत्रकार के बारे में बात करनी हो तो बताइएगा, उस पर ही हम लोग बात कर लेंगे। वरना ये जो सीरीज चलती रहती है बायोग्राफी की, ये आपकी चलती रहेगी। और बायोग्राफी जीवनी के नाम से आपकी एक प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है, वहाँ जाकर आप लोग देखते रहेंगे। ठीक है, आप लोग एंजॉय करते रहिए।